हेलो गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल शूट माइस्टाइल व्लाग पर जैसा कि मैंने आपको दिखाया था कि मैं औरमबोल और स्वीट वाटर लेक के आसपास हूं मतलब वक्त मैं exactly अगर बात करूँ तो मैं Sweetwater Lake बीच जो है वहाँ पर हूँ और मैंने इससे पहले आपको अपना ये वाला वीडियो दिखाया था जहां मैं पहाड़ी से आपको पीछे का नजारा दिखा रहा था तो अगर आप इस बीच पर आते हैं Sweetwater Lake बीच पर अगर आते हैं तो obviously आपको बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि यहां का जो वीव है वो बहुत प्यारा है जैसे कि आप सामने देख रहे हैं यहां पर पैरा ग्लाइडिंग भी होती है और पैरा ग्लाइडिंग जो होती है वो बहुत ही अपने आपने एक बहुत प्यारी राइड है आप जब आसमान से मतलब पहाड़ी के उपर से जब पैरा ग्लाइडिंग करते हैं तो आपको समंदर का और गुआ का एक almost बहुत प्यारा द्रोन वीव आपको दिखता है जिसको देखकर आप मनमगद होने वाले ह जिसमें आपको नीचे आराम से इंडियन लेटे बैठे मौद मस्ती करते नजर आएंगे रश्यन आपको लेटे हुए कंडिशन में नजर आएंगे और जो ओवर आल में गुआ बीच प्लस लोगों के बैठे हुए नजारा जो होगा वो आपको बहुत अच्छा लगने वा पैराग्लाइडिंग और सामने बीच शैक पे बैठे हुए लोग रश्यन जो अपना कुछ ना कुछ एक्टिविटीज करते रहते हैं इस तरह का जो नजारा होता है गोआ में यही नजारा देखन के लिए लोग आते हैं और मैं सही बात करो गोआ में केबल वही लोग आते हैं जिनको अपनी लाइफ से बहुत ब्यार होता है जिनको घूमना बहुत अच्छा लगता है और जो पसंद करते हैं ट्रैवलिंग करना क्योंकि गोआ अपने आप में एक कह लीजे छोटा सा एक टापू आप कह सकते हैं जो आपकी आखों को हमेशा फाल के रखता है क्यों क्योंकि हर बार आपकी आखें कुछ नया ध्यू देखती हैं तो गाइस इस बीच के अगर मैं बात करूं तो यह जो स्वीट लेक बीच है यह औरंबोल बीच से लगावा बीच है जो बहुत ही घुपसूरत है यहां का पानी बहुत साफ सुतरा है और यह जी बीच है यह ब अप्रिल से देर-देर जाना चालू कर देते हैं बैकटु पवेलियन अपनी कंट्री गो तो आप देख रहे हैं जैसे की रशियंस आप सामने बीच पर आप देख रहे हैं कि हो स्वीब कर रहे हैं नओह रहे हैं अपनी मस्त हैं और इस वब्दावर का नजारह है वह ओबो बसूरत नजारा होगा जब मैं रियल में यहां पर बीच पे था तो मैंने उसको फील किया है उस नजारे को और उस एहसास को कि यहां पे बैट कर अगर आप ड्रिंक करते हैं सामने आपके बीच है लहरें बार बार आपके पास आती हैं और साथ में आप देख रहें जैसा कि रशीयन कलरफुल कपड़े पहन के लेटे रहते हैं तो यह जो नजारे होते हैं आप इंसे बात भी कर सकते हैं रशीयन से रशीयन जो होते हैं वो आध़स से बहुत अच्छे होते हैं अंटिल कि आप उनको परिशान ना करें, यह आपको हमेशा अच्छे से रिस्पॉंस देंगे, अगर आप अच्छे से इन से बात करना चाहते हैं, आप सामने देख रहे हैं यहाँ पर शेक अजय को से बात करेंियें,事情 को अगरना से रिक हैं, उसका प्राइस भी सौ सपासों के आसपास होता है आप टी कॉपी मंगाना चाहते तो उसका प्राइस 50 से 75 रुपीस का होता है तो इस तरीके से जो प्राइस रेंज होती है वो भी एफॉर्डेबल होती है कोई भी नॉर्मल आदमी यहां पर आके बीच को इंजॉय कर सकता है तो गाइस मेरी उक्वेस होगी कि आप जब भी गुआ आएं तो एक पर पागा बीच कोलंगोड बीच के साथ साथ आप यहां पर अरंबोल बीच और इस जो मैं बीच आपको इस वक दिखा रहा हूँ स्वीट व्दफ लेक बीच है आप ठीक सामने देख रहे हैं वहाँ पर तीन चार लोग जो जा रहे हैं काफी दूरी पर वह अंदर जाने का अंदर जाके लेक में नहाने का, स्विम करने का कोई भी चार्ड नहीं लगता है, लिकिन आगर आप बहाँ पर बैठना चाहते हैं, शेक लेके और बहाँ पर ड्रिंक करना चाहते हैं, तो उनके चार्जर सोते हैं, जो आपको 2-370 रुपए कपल के साब से के कल्चर में होता है अपने फ्रीस्टाइल बिक्नी में रहना तो उसी तरीके से हां पर रहते हैं और अपने लाइब को एंजोडे करते हैं और आप बलीब करिए कि जब आप यहां पर आएंगे और रूंचेशे को देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको एक ऐसास ऐसा होगा कि रश्यन के स्टाइल में ही रहना चाहिए क्योंकि यह अपने लाइप को बहुत अच्छे से इंज्वाइ करते हैं और बहुत कलरफुल प्यारे कपड़े पहनते हैं जो आपको बहुत अच्छे लगने वाले हैं तो गाइस यहां पर आप जब भी आते हैं देगे यहां इस बी यूज होती है मौरंग उस तरह का होता है तो वह आप जब आप वाकिंग करते हैं तो आपके पैरों में फस्ती है लेकिन यहां की जो रेत होती है वह बिल्कुल बालू की तरह होती है जब आप बीच के साइड में चलते हैं तो वह आपके पैरों में बिल्कुल नहीं फस्त सामने पईड़िए हो रही है पेराग्लैडिज्ट्री के लिए वहां से नीच अता रहा जाता हूँ पयराग्लैण तो पैराग्लैडिज्ट्री & पैराग्लैडिज्री के लिए पमत्र होती है वो आल्मोस 15 से 20 मटकी होती है तो यहाँ पर कुछ लोग जैसा आपने भी जस्ट थोड़ा सा पहले देखा कि एक भाई सब पूरी-पूरी मस्ती में लेटे हुए थे बालू-बालू लगा के शरीर में तो कुछ लोग यहाँ पर अपनी मस्ती में अतने मस्त हो जाते ह हैं पिल दुनिया का कोई चिन्ता नहीं होती है वह अपनी मस्ती में मस्त हजाँ तो जैसा कि आप सामने देख रहें महां पर जैसा की थीन लोग जा रहहे हैं एक यालो पीलेंग की टीशट में लेटी जारी है वो जो रस्ता है वो आपको सीधा ले जाएगा अरंबोल बीच की तरफ इवन दो कि जो यह दोनों बीचिस हैं बहुत पास-पास हैं बीच में केवाल एक छोटा सा मार्केट है जो एक एले या गली की तरह कह लीजे जिसमें से आप यहां पर स्वीट वाटर लेक बीच पर बहुत जाएंगे क्या मस्ती की पैरा घ्लाइडिंगा इस आपको यहां पर जरूर आना चाहिए वाव आप देख रहे हैं वाव पच्चे भी मस्ती में मस्त होका लेटे वे हैं और बीच को एंजॉय कर रहे हैं यहां पर आपक सिठ ब्रिंग्स का, नॉन वेज का, वैच का लुफ्त ले सकते हैं और बीच का इंज्वाइ कर सकते हैं यह जो बीच है आप रियल मानिए मैं इस पूरे वीडियो में बार-बार कह रहा हूं कि यह जो बीच है यह बहुत ही प्यारा बहुत ही सुन्दर बीच है और रश्यनाकर इस बीच को और ज़्यादा सुन्दर कर देते हैं क्योंकि वो यहां पर बहुत कलरफुल कपड़े पह करते हैं जिस तरह की अक्टिविटीज आपको अरंबोल बीच पर भी देखने को मिलती है तो गाईस आज की वीडियो में बस इतना ही होफुली आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आप मेरे आगे के वीडियो भी इंच्वाइक करते रहेंगे वेर क्या प्रइस इलरा प्राइटें कैड़ थे व्यवाenda थाफिडर्र तेम्याइड अच्छा ट्रक्टिवर नगा है तो watt रोटल बाड्री है टो गान्यडवोर्ड थाफिचान वीडियो था तो ट्यू आच्डव कर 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 Twins के नाच्छे कम क् nominees क करते हैं college